जब तक इस संसार में कोई भी जीव व्यतित है समझ लोग कि मैं व्यतित हूँ जब तक संसार में अन्याय और भेद भाव है ये समझ लोग में प्रती पल पीड़े थो संसार की शान्ती में ही मेरे मन की शान्ती पंच महाभूतों का महाभाग है जल जल द्वारा मेरे अभी शेक से जीवन दाए जल की अब मानना नहीं होती है क्या ये जल का सरोत्तम उपियोग है क्या श्रथा और विश्वास को प्रकट करने के लिए जल का अर्पन वर्याप्त है क्या निर्जर पूजा करने से मैं मन की भावनाओं को मत्व नहीं दूगा जल आत्मा की सजीव नहीं है असंक्य मनुश्व जीव जन तो जल के आभाव में चीवित रहने के लिए विवश रहते न जाने कितने ज़ती जल की एक बूंद के लिए दिर्शित रहते ऐसे मैं जब नदी कि भावती जल मुझ पर अर्पित किया जाए मुझे पीला होती है जल शरीर का संचालक है यदि मेरे भक्ते से जीवन सुरक्षाहे दुआर्पित करेगे मैं तब भी मदद होनोंगा पेल पत्र मुझे आती प्रिया है ये मेरा संताफ हरते है ददूरा मुझे प्रिया है ये मुझे शान्ती देता है कि तो यदि संसार शान्ती का युद्ध शेत्र बना रहेगा मेरे स्वजनों के बीच सरे महा युद्ध छिड़ा रहेगा तो मांत्र ददूरा और बेल पत्र अर्पित करने से मेरे मन को शान्ती कैसे मिल जाएगी मेरी पूजा संपन्न कैसे हो जाएगी उपासना में यदि मेरे जैसे हो जाने का भाव है तो मेरी सच्ची उपासना है यदि उपासना का भाव मेरे लोग और मेरे समीब आने की काम ना है तो सच्ची पूजा और भाव ना है तुम मन में स्वरन करो मैं सुनता हूँ तुम मन में मुझे पुकारो मैं आता हूँ मुझे कुछ नहीं चाहिए यदि तुम मन को शिवमय बनाते है तो वही मेरा शांती से परिपोर्न के अलाश है वही मेरी सुन्दर काश है वही मेरी उच्जैनी है कौन सी विधी? कैसी विधी? अपने आप से पूछो कि पूजा का अर्थ क्या है? पूजा तो केवल एक माध्यम है मुझे तक पहुचने का मुझसे जुडने का मुझसे एक होने का किन्त जोग मुझे ही विभाजित करते वो मुझसे एक कैसी हो शकता है? कैसे जुड़ सकता है जो अपनी भक्ती के मार्ग को पौरों के मार्ग से श्रेष्ट समझे उसकी पूजा में सदै वहंकार विद्द्यमान होगा पूजा करने के लिए श्रेष्ट दाका दे समानता का भावा उश्रक समानता केवल उनमें ही आ सकती जिनका मन अपने अराध्य के प्रती समर्पित दे क्या पूजा साधनों पर आश्रत है सामग्री पर आश्रत है विधी पर आश्रत है या भक्त के भाव पर उनके विचारों पर यदि पूजा करते समय यक्ति को ये स्मर्ण रहे कि वो कितनी श्रत था कितने समर्पन और कितनी भव्यता से पूजा करता तो वो पूजा नहीं जिस्व्यक्ति के मन में ये विचार हूँ कि उसके पास पूजा के परियाप्त साधन नहीं तो पूजा उसकी भी सच्ची नहीं होती है पूजा तो केवल वही सच्ची है जब भक्त के मन नहीं अराध्य के अतिरिक्त कोई विचार हूँ कोई संकोच नहीं वक्त को ये अनुपूती हो कि वो अपने आराध्य से पिठक नहीं उसके आराध्य उससे पिठक नहीं और जो भक्त ऐसा सोचेगा वो वक्ते के अन्यमार्गों का भी सम्मान करेगा मुझे पाने के लिए किसी और विप्ती को माध्यम बनाने की आवशक्ता नहीं क्योंकि भक्त मुझे अपने मन की पवित्रता से प्राप्त कर सकता यदि भक्त का मन ही निश्चल नहीं तो किसी और के माध्यम हो जाने से वो कैसे संभव हो जाएगा और यदि मन पवित्र है तो फिर माध्यम के आवश्यक्ता ही कि मेरी प्रार्थना करने के लिए प्रेम पूर्ण हृदे जाए ऐसा हृदे जो जीवन के प्रतेक शन प्रेम पूर्ण है और ये तबी संभव है जब व्यक्ति सबसे पहले अपने आप से प्रेम करना सीखे अपने आप से जुड़ना सीखे जब तक व्यक्ति को अपने मन में विद्यमान देफ्यता की पहचान नहीं उती वो दूसरों में भी उस दिल्वेता को नहीं देख सकता